नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel rare facts में। दोस्तों आज हम बात करेंगे cryptocurrency के बारे में। जी हाँ दोस्तों, cryptocurrency क्या है और यह कैसे काम करती है, आज हम इसके बारे में बात करेंगे। जैसे रुपया भारत की करेंसी और ऐसे ही हर देश की कोई ना कोई करेंसी होती है। जैसे अमेरिका के डॉलर, पाकिस्तान की पाकिस्तानी रुपया, चीन की येन, इसी प्रकार सभी देशों की अपनी अपनी करेंसी होती है। इन करेंसीज यानी मुद्राओं को हम छू सकते हैं और ज़रूरत के अनुसार इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। लेकिन क्या आप ऐसी करेंसी के बारे में जानते हैं जिसे आप छू नहीं सकते लेकिन उसका इस्तेमाल कर सकते हैं? ऐसी ही करेंसी को cryptocurrency कहते हैं, जिसका आजकल चलन बहुत बढ़ गया है। ऐसे में आपको भी cryptocurrency से जुड़ी कुछ खास बातें ज़रूर जाननी चाहिए। चलिए आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे। cryptocurrency एक्चुअल में है क्या? Bitcoin का नाम तो आपने ज़रूर सुना होगा। ये bitcoin एक प्रकार की cryptocurrency ही है। cryptocurrency को आभासी करेंसी भी कहते हैं क्योंकि आप इसे छू नहीं सकते लेकिन इसका उपयोग ज़रूर कर सकते हैं। इस तरह की करेंसी की प्रिंटिंग नहीं की जा सकती, बल्कि ये कंप्यूटर एल्गोरिथम पर बनी होती है। ये स्वतंत्र मुद्रा होती है जिसका कोई मालिक नहीं होता और ये करेंसी किसी एक अथॉरिटी के कंट्रोल में नहीं होती है, यानी कोई संस्था, सरकार, राज्य या देश इस करेंसी को कंट्रोल नहीं करते हैं। cryptography का उपयोग करके तैयार की जाने वाली cryptocurrency एक digital currency है जिसका इस्तेमाल आप कोई सामान या सर्विस खरीदने में कर सकते हैं। इसकी पहली cryptocurrency 2009 में शुरू की गई थी जो bitcoin थी, और आज लगभग 1000 क्रिप्टो करेंसीज मार्केट में उपलब्ध है। Bitcoin के अलावा कुछ famous crypto currencies red coin, Sia coin, S Y S coin, vice coin और मोनेरो है। इनके फ़ायदे भी बहुत है, जैसे cryptocurrency पूरी तरह से सुरक्षित होती है, digital currency होती है, लेकिन इसके कारण इसमें फ्रॉड नहीं हो पाता है। इस करेंसी की कीमत में तेज़ी से उछाल भी आता है, इसलिए ज़्यादा पैसा होने पर इसमें इन्वेस्ट करना फ़ायदेमंद भी साबित हो सकता है। cryptocurrency वॉलेट का इस्तेमाल करके ऑनलाइन शॉपिंग और लेन देन आसानी से किया जा सकता है। इसी प्रकार बहुत सारे फ़ायदे cryptocurrency के होते हैं, लेकिन अपने अपने फ़ायदे हैं जहाँ पर, तो वहाँ इसके नुकसान भी है। कई देशों में cryptocurrency को कानूनी मान्यता नहीं मिली है और कई देशों में इसे ग्रे जोन में रखा गया है, यानी ऐसे देशों में ना तो cryptocurrency को बैन किया गया है और ना ही मान्यता दी गई है। ऐसे में किसी व्यक्ति के लिए cryptocurrency खरीदना और उसका इस्तेमाल करना कितना फ़ायदेमंद या नुकसानदेह हो सकता है, ये उस व्यक्ति के देश पर निर्भर करता है। तो दोस्तों अब तक तो आप जान ही गए होंगे कि cryptocurrency एक्चुअल में होती क्या है और ये कैसे काम करती है और इसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान है। तो दोस्तों ये थी आज की छोटी सी वीडियो। I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो दोस्तों प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।